हेलो दोस्तों, आप सभी का Upsc ज्ञानदायिनी के इस बेस्ट प्लेटफॉर्म पर स्वागत और अभिनंदन है। मैं आप सभी के बीच में नेहा। जैसा कि आप सभी लोगों को मैंने बताया कि जीएस बून पर हर रोज एक नया टॉपिक आता है, नया टॉपिक आता है, और इस जीएस बून पर जो भी टॉपिक आता है वो आपके एग्जाम में पूछा जाया, पूछा जाता है या पूछा गया होगा, इसीलिए वो टॉपिक आता है, क्योंकि उसको आप मोस्ट इंपॉर्टेंट पर लिख सकते हैं। क्या हो सकता है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक ही हम आपको जीएस बून के माध्यम से देने का प्रयास करते हैं। जैसे मैंने आप सभी लोगों को बताया कि इसका नाम मैंने जीएस बून क्यों रखा था, क्योंकि आपको चाहे आप वनडे लेवल से यूपीएससी तक का एग्जाम दे रहे हैं या यूपीपीसीएस, मेनली मेरा तो टारगेट है यूपीपीसीएस आरओ आरओ से लेकर के वनडे लेवल तक का। यूपीएससी मैं बिल्कुल टारगेट नहीं करती हूँ, बिल्कुल आ, कुछ चीजें आती हैं यहाँ की, बाकी कह दो टारगेट करके मैं उसको पढ़ाती हूँ तो बिल्कुल नहीं पढ़ाती हूँ, ठीक है ना, एकदम क्लियर शब्दों में, ठीक है ना। तो आप सभी लोग जानते होंगे यूपीपीसीएस आरओ आरओ में आपके भारत की तट रेखाएं पूछी ही पूछी जाती, सबसे लंबी तटरेखा किसकी है, है ना, और कौन सा महाराष्ट्र से गोवा के बीच में तटरेखा को क्या नाम दिया गया, ऐसे प्रश्न आप सभी के बीच में बनकर उभर कर आते हैं। तो आज हम लोग तट रेखाओं से संबंधित चर्चा पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं तट रेखाएं होती क्या हैं। सबसे पहले तो भारत की तटरेखा के बारे में बातचीत करेंगे। कहा गया भारत तीन ओर से समुद्र से घिरा है। किससे? समुद्र से। आप कहेंगे अरब सागर और इधर बंगाल की खाड़ी और नीचे आपका हिंद महासागर से घिरा है। किससे घिरा है? हिंद महासागर। मतलब तीन तरफ से किससे घिरा हुआ है? जल से घिरा हुआ है, ठीक है ना, यह समुद्र से घिरा हुआ है। तो सबसे पहले ये पॉइंट निकल करके आया। दूसरी बात आई, भारत की तटरेखा की कुल लंबाई आप देखेंगे 7,516.6 किलोमीटर है। जितनी इन तट रेखा की बात की जा रही है, कहां से? गुजरात से लेकर के गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल, यहां तक कि आप चर्चा देखेंगे इसके अंतर्गत कितने राज्य आते हैं, तो आप देखेंगे 9 राज्य आते हैं। कितने राज्य आते हैं? 9 राज्य आते हैं या 9 स्टेट आते हैं, ठीक है ना। तो इन सब की और साथ में प्लस 4 केंद्र शासित प्रदेशों की, इन सब की कुल लंबाई कितनी है, तो आप कहेंगे 7,516.6 किलोमीटर की है। कितनी है? 7,516.6 किलोमीटर की। याद रखना। कहा गया भारत की तट रेखा पूरब में बंगाल की खाड़ी से, मैंने बता दिया पूरब में कहाँ लग रही, बंगाल की खाड़ी से लग रही है, ठीक है ना। और दक्षिण में हिंद महासागर से और पश्चिम में आप देखेंगे अरब सागर सहित कुल अरब सागर सहित मुख्य भूमि और द्वीपों से घिरी हुई है। तो मुख्य भूमि से और द्वीपों से ये क्या है, घिरी हुई है। और यहाँ पर कहा गया है द्वीपों से घिरी हुई है। भारत की तट रेखा पर 9 राज्य और चार केंद्र, चार केंद्र शासित या आपकी यूनियन टेरिटरी या आपकी यूटी है। मैंने इनकी चर्चा आपको पहले ही बता दें। अब चार यूटी में कौन से आते हैं, तो एक तो आपका दमन द्वीप और दादर नागर हवेली आता है, दूसरा आपका पुदुचेरी आता है, क्या आता है, पुदुचेरी आता है, और तीसरा आपका लक्षद्वीप और चौथा आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह आता है। ठीक है, तो आप इनको याद करके रखें। आगे बढ़ते हैं, अगली स्लाइड में आपको पहले ये बता दिया गया है कि भारत की सबसे लंबी तटरेखा, देखिएगा मेरी बात सुनिएगा, अगर आप कोई चीज ऐसे ऐसे इतना छोटा लेते हैं और आपको कोई सीधा इतना बड़ा दे दे तो कौन सा सबसे ज्यादा लंबा है या सबसे ज्यादा किसकी लंबाई, तो आप देखेंगे इसकी लंबाई मान लीजिएगा एक मीटर है, मैं मोटा मोटा एक मीटर है, लेकिन जब इसका उत्तरी बिंदु और इसका दक्षिणी बिंदु पकड़कर इसको खींचेंगे तो आप देखेंगे ये डेढ़ मीटर का लंबा निकलेगा। कितना, डेढ़ मीटर का लंबा निकलेगा। तो इसीलिए जो गुजरात है हमारा, कौन सा, देखो ये गुजरात, तो गुजरात क्या है, ये ऐसे ऐसे टेढ़ा मेढ़ा बना है, तो सबसे लंबी तटरेखा किसकी है, तो गुजरात की है। देखो इसको जब ये वाला बिंदु ऊपर को खींचेंगे और ये वाला बिंदु नीचे, तो ये लंबा बनकर निकले, इतना लंबा। और उसके बाद आप देखेंगे आंध्र प्रदेश का, यहाँ से लेकर यहाँ तक कि आंध्र प्रदेश की सीमा रेखा बताई जाती, आंध्र प्रदेश। और तीसरा आपका तमिलनाडु और चौथा आपका महाराष्ट्र। चार राज्य आपको कम से कम याद होने चाहिए। कितने, चार राज्य। तो सबसे ज्यादा तटरेखा किससे लग रही, गुजरात से, जो एक हजार दो सौ चौदह दशमलव सात किलोमीटर के आसपास लगती है। और दूसरा देखेंगे आंध्र प्रदेश की, कितनी, नौ सौ तिहत्तर दशमलव सात किलोमीटर लग रही है। और दूसरा और तीसरा आप देखेंगे तमिलनाडु की नौ सौ छह दशमलव नौ किलोमीटर सीमा साझा हो रही है, समुद्र से तट की सीमा लग रही है, ठीक है। और चौथा देखेंगे आप महाराष्ट्र, छह सौ बावन दशमलव छह किलोमीटर। और बाकी सब छोटी छोटी है। और सबसे छोटी रेखा अगर आप देखेंगे राज्यों में तो गोवा की है। किसकी है, गोवा की, मात्र एक सौ अठारह किलोमीटर की है। कितनी, मात्र और मात्र एक सौ अठारह किलोमीटर की है। अब आते हैं, बस इतने ही याद रखना, सबसे बड़ी गुजरात की, दूसरे नंबर पर आंध्र प्रदेश, तीसरे नंबर पर तमिलनाडु और चौथे नंबर पर महाराष्ट्र आता है। क्या आता है, महाराष्ट्र। बस इतना याद कर लें। लेकिन नौ राज्य हैं कौन कौन से, तो आप कहेंगे गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। ये नौ राज्यों से सीमा साझा होती है आपकी समुद्र की, ठीक है। अगला आता है आपका दादर नागर हवेली और दमन द्वीप, आपके ये केंद्र शासित प्रदेश हैं। लक्षद्वीप, पुदुचेरी और आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ये आपके चार क्या है, यूटी पाए जाते हैं। किससे, इन चार यूटियों से आपकी समुद्र तट की रेखा साझा होती है। तो आप देखेंगे यहाँ पर सबसे लंबी, आपसे पूछा जा सकता है सबसे लंबी तटरेखा किससे, तो अंडमान निकोबार से लगती उन्नीस सौ बासठ, मतलब साढ़े उन्नीस से ज्यादा किलोमीटर में एक हजार नौ सौ बासठ किलोमीटर लगती है। अगर अब आपसे ये प्रश्न बने कि निम्नलिखित में से राज्यों और केंद्र शासित में सबसे ज्यादा तटरेखा किससे सीमा साझा कर रही है, तो आपके सामने अंडमान निकोबार, गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश कुछ भी आ सकता है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर ही लगाना रहे। अगर केंद्र शासित प्रदेश करके पूछे तब तो आपको ये लगाना ही है, लेकिन कुल राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में पूछे तब भी आपको यही लगाना पड़ेगा, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ठीक है। और अगर यूटी में पूछा जाएगा तो सबसे छोटी किससे सीमा साझा हो रही? पुदुचेरी से, तीस दशमलव छह किलोमीटर ही। कितना? तीस दशमलव छह किलोमीटर ही साझा हो रही। और राज्यों में सबसे ज्यादा गुजरात में और सबसे कम गोवा में। अगर आपसे यूटी में पूछा जाएगा तो सबसे ज्यादा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में और उससे छोटा आपका किसमें लगता है? पुदुचेरी में लगता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब आगे आपसे कुछ और कहा जा रहा है क्योंकि तट रेखा की बात हो रही है। कहा गया छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस को दमन दीव तथा दादर नगर हवेली विलय होकर क्या बन गए? एक केंद्र शासित प्रदेश के रूप पर उभर कर आए। और वर्तमान में हमारे यहाँ अट्ठाईस राज्य हैं। कितने? अट्ठाईस राज्य हैं और आठ यूटियां हैं। कितने? आठ यूटी हैं, ठीक है। तो बताया गया है कि अब इसका नाम क्या रख दिया गया है? तो दमन और दीव कर दिया गया, नागर हवेली तथा दमन दीव कर दिया गया, इन दोनों को मिला करके। अगला पॉइंट कहा गया है कि भारत की मुख्य भूमि से लगे कुल तट की मुख्य भूमि मतलब मुख्य भूमि से लगे कुल तट की लंबाई कितनी है? तो आप कहेंगे पांच हजार चार सौ बाईस दशमलव छह किलोमीटर है, पांच हजार चार सौ बाईस दशमलव छह किलोमीटर याद कर लो। और मुख्य भूमि से दूर कुल तट की लंबाई कितनी है? दो हजार चौरानवे किलोमीटर, दो हजार चौरानवे किलोमीटर। इसको याद करके रखेंगे। किसी किसी बुक में ये वाली लंबाई इकसठ सौ किलोमीटर भी मिलती, कितनी? इकसठ सौ किलोमीटर। तो इधर वाला आपका सत्रह सौ कुछ समथिंग मिलता है, ठीक है ना, याद रखना उसको भी, क्वेश्चन आएगा तो वहां करा देंगे। कहा गया भारत में राज्यों में गुजरात राज्य की तट रेखा सर्वाधिक लंबी है और सर्वाधिक छोटी तट रेखा आपकी गोवा की है। किसकी है? गोवा की। सबसे पहले मैंने यहीं पर चर्चा की है, जो आपसे अक्सर यूपी पीसीएस हो या आरओ आरओ यहीं से घुमा फिरा के प्रश्न पूछ लेता है। अगली बात कहेगी कि अंतःस्थल से सागर की ओर निकले भागों को मिलाने वाली सीधी रेखा को आधार रेखा कहा जाता है। देखो अंतःस्थल, हमारा भारत कैसा है? हमारा भारत उबड़ खाबड़ है। उबड़ खाबड़ का मतलब कि ये कहीं पर तट है, कहीं पर मैदान है, कहीं पर पर्वत है, कहीं पर पठार है, तो एक सीधी रेखा नहीं है। और हमने क्या किया, एक सीधी रेखा खींची। कहा गया है अंतःस्थल सागर की ओर निकले भागों को मिलाने वाली सीधी रेखा को आधार रेखा। मैंने एक सीधी रेखा खींची क्योंकि भारत ऐसे ऐसे है, और इस सीधी रेखा को हमने क्या कहा, आधार रेखा कहा। क्या कहा जाता है? आधार रेखा, ठीक है। कहा गया किसी देश के प्रादेशिक जल क्षेत्र को क्षेत्रीय सागर कहा जाता है। जो हमारा प्रादेशिक जल क्षेत्र होता है वो आपके बारह समुद्री मील तक होता है। कहां तक? बारह समुद्री मील तक होता है। इसकी अब एक और बात बता, यहाँ पर पूर्ण या संपूर्ण अधिकार भारत का होता है और यहाँ पर भारत के इजाजत के बगैर परिंदा तक पर नहीं मार सकता। मतलब कि अगर पक्षी भी इस क्षेत्र में उड़ना चाहे ना तो उसको भी गोली मार दी जाती है, क्योंकि ये हमारा बहुत ही प्राइवेट सेक्टर या प्राइवेट क्षेत्र आता है, है ना, और उसके अंतर्गत हम क्या कर रहे हैं, क्या है क्या नहीं, ये पूरी तरह से अधिकार सिर्फ और सिर्फ भारत का होता है, ठीक है। तो प्रादेशिक जल क्षेत्र को ही क्षेत्रीय सागर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? क्षेत्रीय सागर भी कहा जाता है। अभी हम आपको बताएंगे अनन्य आर्थिक मंडल 200 नाटिकल मील तक होता है, कैसे आपका प्रादेशिक जल विभाजक 12 नाटिकल मील तक है, है ना, कैसे आपका 24 नाटिकल मील की बात करेंगे। तीनों चर्चाएं आपसे अगली स्लाइड में करते हैं। कहा गया क्षेत्रीय सागर, वही प्रदेश वाला, कहा गया क्षेत्रीय सागर की दूरी आधार रेखा से सागर की ओर नापी जाती है और ये सामान्यतः 12 समुद्री मील तक है या 12 नाटिकल मील तक है, ठीक है। याद रखना इस बात को, खूब पूछा जाता है। अगर आपसे क्षेत्रीय सागर नाम आ जाए तो गलत नहीं करना, यदि इसी को प्रादेशिक जल क्षेत्र भी या प्रादेशिक जल क्षेत्र कह दिया जाता है तो आप गलती नहीं करना इसी को। और यहाँ पर कहा गया इस क्षेत्र के उपभाग उपयोग का भारत को संपूर्ण अधिकार, यहाँ पर कोई अदर कंट्री या अदर देश बिल्कुल भी हस्तक्षेप नहीं कर सकता है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पूर्ण अधिकार, यह संपूर्ण अधिकार सिर्फ और सिर्फ भारत का होता है। अगला है समीपस्थ मंडल का विस्तार आधार रेखा, जो आधार रेखा सीधी खींची गई थी रेखा से 24 समुद्री मील तक है और इस क्षेत्र में भारत को सीमा शुल्क करना, सीमा शुल्क वसूली और वित्तीय अधिकार प्राप्त होते। इसी को कहा जाता है कि 24 नाटिकल मील तक आप साफ सफाई कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? साफ सफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे इसको क्या कहा जाता है? समीपस्थ मंडल भी कहा जाता है, ठीक है। आगे कहा गया किसी भी देश का अनन्य आर्थिक क्षेत्र, जिसे आप कहेंगे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, जो आपका ई ई जेड है, ई ई जेड, ये आपका लगभग 200 समुद्री मील तक फैला होता है। कितना? 200 समुद्री मील तक। मैंने आपको चित्र के माध्यम से भी दिखाने का प्रयास किया। इस क्षेत्र में भारत को वैज्ञानिक अनुसंधान की छूट होती है, यह छूट मिलती है। कैसे? अनुसंधान स्थापित करने की भी छूट दी जाती इन 200 समुद्री मील के अंतर्गत, ठीक है, अंतर्गत। और इसी कहा जाता है भारत की आपके जो अनन्य आर्थिक क्षेत्र है, इसी के अंतर्गत भारत के साथ श्रीलंका का भी मैप बनता है। क्या बनता है? भारत के साथ श्रीलंका का मैप। आपने कभी सोचा होगा ना कि भारत के साथ श्रीलंका का मैप क्यों बनता है? पाकिस्तान तो नहीं बनाता, कोई और तो नहीं बनाता, हम ही क्यों बनाते हैं? क्योंकि हम इनके साथ आर्थिक अनन्य क्षेत्र साझा करते हैं, ठीक है, साझा करते हैं, ठीक है ना। किसी देश के प्रादेशिक जल क्षेत्र को क्षेत्रीय सागर कहा जाता है, जो लगभग आपके 12 समुद्री मील तक है आधार रेखा से, ठीक है। क्षेत्रीय सागर की दूरी आधार रेखा से रेखा से सागर की ओर नापी जाती, जो सामान्यतः बारह समुद्री मील तक मैंने बता रखा है। आइए अब अगले प्रश्न से आपके रूबरू कराते हैं। कहा गया है कि निम्नलिखित में से कित, किस तट से भारत का औसत समुद्री तल नापा जाता है? तो ये आपका जीके टाइप का क्वेश्चन है। कैसे है? जीके टाइप का क्वेश्चन, इसको आप रट लो, मतलब ये चेन्नई से ही मापा जाता है, ठीक है, तमिलनाडु के चेन्नई से। तो ये आपका जीके है, तो इसको आप अपने साथ रट कर रखें, ये नहीं बदलने वाला है। ऐसे कुछ geography में अपडेट आते जरूर हैं, लेकिन कुछ चीजें हैं जो आपकी नहीं बदलती हैं। अब कर्क रेखा आठ राज्यों से गुजरती तो आठ से ही गुजरेगी, तो इसको आप एक बार रट लेंगे या एक बार दिमाग में बैठा लेंगे कि आपके गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम से जाती, तो आपको बार बार ये कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ना पड़ेगा। और अगर आप यूपीपीसीएस आरओ आरओ का एग्जाम सच में दे रहे हैं तो आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर करने पड़ेंगे, ठीक है ना। स्पीड के लिए, स्पीड से इसलिए पढ़ा रहे हैं ताकि आप सभी लोगों का टाइम वेस्ट भी ना हो और चीजें ज्यादा से ज्यादा आप एब्जॉर्ब कर लें। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आता है आपके बीच में, भारत के प्रादेशिक जल क्षेत्र का विस्तार। अरे इसी को क्षेत्रीय सागर कहा जाता है। अगर दूसरा नाम पूछा जाए तो आप कहेंगे क्षेत्रीय सागर इसी को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? क्षेत्रीय सागर के नाम से। और ये आपके तट से कितना बारह समुद्री मील तक फैला हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कहा गया भारत की तटरेखा की कुल लंबाई, यहाँ पर कुल लंबाई सारी नहीं है ना, कुल लंबाई, अच्छा कुल लंबाई की बात की गई है तो लगभग आप कह सकते हैं सात हजार पांच सौ किलोमीटर, क्योंकि सात हजार पांच सौ सोलह दशमलव छह किलोमीटर है। कितनी है? तो आप लगभग लगभग बोल सकते हैं कि साढ़े सात हजार किलोमीटर है। कितनी? साढ़े सात हजार किलोमीटर लगभग बोल सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ऑप्शन अगर आपके सामने ये आए तो आप बिल्कुल इसको क्लियर करके रखें। आगे कहा गया भारत की तट रेखा है। अब भारत की तट रेखा देखो, किसी किसी बुक में इकसठ सौ भी देता है, किसी में बासठ सौ देता है। मैंने आपको पढ़ाया चौवन सौ बाईस दशमलव छह के आसपास ना, मैंने आपको ये बताया कि पांच हजार चार सौ बाईस दशमलव समथिंग है। तो इतने किलोमीटर की मैंने आपको केवल तट रेखा के बारे में बातचीत की, और दो हजार छियानवे किलोमीटर की बात हमने की या नब्बे प्लस की बात हमने की, कहां पर पूरी संपूर्ण बचे हुए, ये तो आपकी मुख्य तट रेखा की बात हुई, लेकिन यहाँ पर नहीं दिया गया। लेकिन आप देखेंगे किसी किसी बुक पर आपको इकसठ सौ भी मिलता है। मैंने दोनों बता रखे हैं। अब आपको ऑप्शन से चूज करना पड़ेगा कि आपके सामने कैसा ऑप्शन आता है, ये वाला ऑप्शन आता है कि ये वाला आता है, ठीक है ना। तो आप वहां पर क्लियर कर लेना। आगे बढ़ते हैं, आगे कहा गया भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसकी तट रेखा सबसे लंबी है। अब मैंने क्या कहा, मैंने कहा आप सभी लोगों से, आप देखेंगे कि सबसे लंबी अगर मैं इसको खींच दूं और इसको पकड़ के, तो सबसे लंबी किसकी आएगी, तो गुजरात की आएगी।
गुजरात के बाद मैंने क्या कहा, आंध्र प्रदेश की, और फिर उसके बाद तेलंगाना की आएगी, और चौथे नंबर पर आपके महाराष्ट्र की आती है। किसकी आती है? महाराष्ट्र की। चारों राज्यों को मैंने बता रखा है और पांच राज्यों से गुजरती है, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। इन नौ राज्यों से आपकी तटरेखा गुजरती है। आगे कहा गया भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे अधिक लंबा है? तो मैंने बता रखा है गुजरात का है। किसका है? गुजरात का। आगे चलते हैं, कहा गया निम्नलिखित में से, हम्म आगे बढ़ते हैं, कहा गया निम्नलिखित में से में भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक लंबी तट रेखा वाला राज्य है? तो आप गुजरात ही, जब तक गुजरात है तो गुजरात, नहीं फिर आंध्र प्रदेश, नहीं फिर तमिलनाडु, नहीं फिर महाराष्ट्र। इतना आपको चार याद, और इससे ज्यादा नहीं देता है कभी, इन्हीं चार में घुमा फिरा कर दे देता है, ठीक है ना। तो इन चार को आप दिमाग में रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने कि भारत में कितने राज्यों से तटरेखा जाती है? अगर आप, अगर आपका गलत हो प्रश्न आने के बाद भी तो ये आपकी गलती है। तो मैंने बताया गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, नौ राज्यों से आपकी तटरेखा गुजरती। तो क्या सही होगा? सी उत्तर बिल्कुल सही उत्तर है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ने के क्रम पर देखेंगे कि रत्नाकर, रत्नाकर नाम सूचक था किसका था? प्राचीन भारतीय ऐतिहासिक में। तो भूगोल में रत्नाकर किसका नाम हुआ करता था? तो आप कहेंगे हिंद महासागर का हुआ करता था। किसका? हिंद महासागर का हुआ करता था, ठीक है, याद करके रखेंगे आप सभी लोग। अगला प्रश्न आप सबके बीच में आता है कि सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है। देखो तटीय अपरदन, तो तटों पर जो है तो सर्वाधिक तटीय अपरदन किससे होगा? तो लहरों से होगा। किससे होगा? लहरों से होगा। ज्वार भाटा, अरे ज्वार भाटा चौबीस घंटे में दो बार आएगा, फिर बारह घंटे में कितनी बार? धाराओं से होगा। धाराओं से तो धाराएं तो बहती हैं। कहा गया सुनामी लहरें कभी कभी आती हैं, तो सबसे ज्यादा किससे होगा? लहरों से होगा सर्वाधिक, क्योंकि यहाँ पर सर्वाधिक लहरें अक्सर आती रहती है ना, तो सर्वाधिक तटीय अपरदन किससे होता है? लहरों से होता है। अगला प्रश्न है, अब आपके सामने नहीं है, अब आया है आपके सामने पूर्वी एवं पश्चिमी तट। अब इनकी चर्चा की गई पूर्वी और पश्चिमी तट। अभी तो मैंने कुल तटों की बात की है। अब कहा गया है कि भू आकृति आधार पर भारत के तटीय मैदान को तीन भागों में वर्गीकृत किया गया। कितने भागों में? तीन भागों में, ठीक है। तो देखते हैं, कहा गया गुजरात या काठियावाड़ तटीय मैदान, कहा गया पश्चिमी तटीय मैदान और पूर्वी तटीय मैदान। जो गुजरात एवं काठियावाड़ का है इसको क्या कहा गया है? तो इसको गुजरात में या गुजरात का गुजरात का तटीय मैदान इसको कहा जाता है, या इसी को काठियावाड़ तटीय मैदान कह दिया जाता है, ठीक है ना। और फिर इसके नीचे वाले को पश्चिमी तटीय मैदान और इधर वाले को पूर्वी तटीय मैदान कह दिया है। अब तट क्या होते हैं देखिएगा, मोटी सी बात समझना, मेरी बात को गौर से सुनना और मोटा सा समझना। ये आपके पश्चिमी घाट है, ये आपका पश्चिमी घाट है, ये आपका पूर्वी घाट है, इधर आपका हिंद महासागर, इधर आपकी बंगाल की खाड़ी, इसके बीच ये जो क्या है ये तट है, क्या है, इसी को तट कहा जाता है, ठीक है ना, तट है। अब आइए बात करते हैं, कहा गया गुजरात तटीय मैदान, गुजरात एवं दादर नागर हवेली, कहां पर?
कहा गया गुजरात, गुजरात एवं दादर नगर हवेली और दमन द्वीप के तटीय भागों में विस्तृत है। जो आपका गुजरात का तटीय मैदान है, जिसे हमने अभी कहा कि काठियावाड़ का तटीय मैदान भी कह सकते हैं, ये गुजरात में तो है ही, और इसके जस्ट नीचे आप देखेंगे यहाँ पर, तो आप देखेंगे यहाँ पर क्या है, दादर नगर हवेली और दमन द्वीप पर फैला हुआ है। अगला आता है यह साबरमती और माही नदी, माही आदि नदियों के जलोढ़ निक्षेपों से निर्मित है। मतलब साबरमती और माही नदियां जो आप जलोढ़ लाती हैं उनके निक्षेपों से ये निर्मित हुआ है। कौन सा? तो आप कहेंगे गुजरात का तटीय मैदान। इसके दक्षिण में, किसके दक्षिण में? इसके दक्षिण में अरब सागर है। अब आप देख ही रहे हैं इसके दक्षिण में क्या अरब सागर है, और पश्चिम में काठियावाड़ है। तो इसके पश्चिम में क्या है? काठियावाड़ है, ठीक है, याद करके काठियावाड़ प्रायद्वीप है, याद करके रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। कहा गया भारत का पश्चिमी तट पश्चिमी घाट तथा अरब सागर के बीच में स्थित एक संकीर्ण मैदान है। जो मैंने बात आपको मानचित्र के माध्यम से दिखाई वही बात कही गई। इस तट को तीन भागों में विभाजित किया गया है। कहा गया तट के उत्तरी भाग को कोंकण तट कहा जाता है, जो महाराष्ट्र और गोवा के बीच में पाया जाता है। और कहा गया मध्य भाग को कर्नाटक तट या इसी को कनारा तट या इसी को कनारी तट कह दिया जाता है, जो कर्नाटक एवं दक्षिणी भाग में मालाबार तट कहा जाता है। रुकिए, जो आपका कनारा तट है या आपको देखो वो दक्षिणी भाग, यहां तक की बात पहले करते हैं। जो आपका कर्नाटक तट या कनारा तट है, क्या होगा? कर्नाटक तट ये वाला। देखो आपका जो कोंकण तट था वो महाराष्ट्र से गोवा तक फैला है, और जो आपका कनारा तट है वो गोवा से लेकर मंगलूर तक है। कहाँ तक? मंगलौर तक है, ठीक है ना। और जो आपका दक्षिणी है, जो आपका कहा जाए दक्षिणी भाग को मालाबार कहा जाता है। अब मालाबार क्या होगा? तो मालाबार को आप समझिएगा, एक मानचित्र के माध्यम से आपको बता दे रहे हैं पूरी बात, देखिएगा ये आपका, तो इसको आप गुजरात का तटीय मैदान कहते हैं, जो गुजरात और आपके दादर नगर हवेली और दमन द्वीप पर फैला है। फिर आया कोंकण तट। कौन सा आया? कोंकण तट। कोंकण तट हमने कहा गोवा, महाराष्ट्र से लेकर कहां तक जाएगा? गोवा तक की बात कही, इसे कोंकण तट कहते हैं। अब गोवा से लेकर मंगलूर तक या कर्नाटक के मंगलूर तक, इसे हम क्या कहते हैं? तो इसी को कर्नाटक तट या कनारा तट कहते हैं, कनारा तट कहते हैं। अब मंगलूर से लेकर केरल के कन्याकुमारी तक को मालाबार तट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मालाबार तट कहा जाता है। इसको आप अपने साथ इन तीन तटों का कभी-कभी क्रम पूछ लिया जाता है, कौन सा तट किसके मध्य में स्थित है। आइए आगे बढ़ते हैं, फटाफट बढ़ते हैं ना। अब कहा गया कनारा तट गोवा से मंगलूर के मध्य, जबकि मालाबार तट मंगलूर से कन्याकुमारी तक विस्तृत, केरल की कन्याकुमारी तक या कन्याकुमारी तक विस्तृत है, ठीक है। कहा गया पूर्वी तटीय मैदान महानदी, गोदावरी, कृष्णा तथा कावेरी नदियों के डेल्टाओं द्वारा निर्मित होता है।
हमने कहा कि जो आपकी दक्षिण भारत की नदियां हैं वो आपकी डेल्टा लगभग सभी बनाती हैं और लगभग लगभग सभी आपकी कहाँ जाती है, बंगाल की खाड़ी की तरफ जाती हैं, ठीक है। डेल्टाओं द्वारा निर्मित होने के कारण बड़ा उपजाऊ है। इसमें महानदी एवं कृष्णा नदी के बीच क्या के मैदान को उत्तरी सरकार कहते हैं, ठीक है। आइए अब पहले मैं बात करती हूँ, देखो अब यहाँ पर कहा गया जो महानदी है, अब महानदी वाले क्षेत्र को या महानदी तट को, महानदी तट को क्या कहा जाता है, तो महानदी तट वाले क्षेत्र को उत्कल तट कहा, क्या उत्कल, उत्कल तट कहा जाता है, इसको याद करके रखना। और महानदी से आप देखेंगे कृष्णा नदी के तट को क्या कहा जाता है, उत्तरी सरकार कहा जाता है, उत्तरी सरकार तट कहा जाता है, क्या उत्तरी सरकार तट कहा जाता है, ठीक है ना। और उसके बाद आप देखेंगे कि आप कृष्णा नदी से लेकर के कन्याकुमारी तक के बीच के क्षेत्र को क्या कहते हैं, कोरोमंडल तट कहते हैं, कोरोमंडल तट कहते हैं। तीनों इधर के याद करके रखो, ठीक है। तो उत्तरी सरकार कहाँ, महानदी एवं कृष्णा नदी के बीच में, तो महानदी और कृष्णा नदी के बीच में क्या कहा जाता है, उत्तरी सरकार कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, अब कहा गया है कोरोमंडल तट का विस्तार भारत के दक्षिण प्रायद्वीप के दक्षिण पूर्व में आंध्र प्रदेश से, आंध्र प्रदेश के फाल्स डिबी बिंदु जो आपके कृष्णा डेल्टा के पास से तमिलनाडु के केप कमोरिन या कन्याकुमारी तक फैला हुआ है, ठीक है। मैंने जो आपको समझाया वही बात यहाँ पर लिखी गई है, ठीक है ना, याद रखना इसको। केप कमोरिन में सबसे पहले कौन आया था, आपके पुर्तगाल से कौन आया था, वास्को डिगामा। तो उन्नीस चौदह सौ अट्ठानवे में सबसे पहले वास्को डिगामा आया था और यहाँ पर जमोरिन नामक शासक ने या राजा ने उसका बड़े अच्छे से स्वागत और सत्कार किया था। आगे बढ़ते हैं, कहा गया कोरोमंडल तट, देखो आ गया कोरोमंडल तट कृष्णा एवं कावेरी नदियों के मध्य स्थित है, कृष्णा और कावेरी नदियों के मध्य स्थित है। कहा गया महान महानदी डेल्टा क्षेत्र को या डेल्टा क्षेत्र को उत्कल मैदान कहा जाता है। जो महानदी डेल्टा क्षेत्र है, जो मैंने ऊपर बताया कि महानदी तट के क्या कहा जाता है, उत्कल क्षेत्र या उत्कल मैदान कहा जाता है। भारत के पश्चिमी तट पर स्थित प्रमुख बंदरगाह है, पश्चिमी तट इस वाले तट पर स्थित है, ठीक है ना, याद करके रखना। कहा गया मुंबई में महाराष्ट्र, मुंबई बंदरगाह कहाँ पर है, महाराष्ट्र में। कांडला बंदरगाह गुजरात में। कहा गया मुर्मू गांव बंदरगाह गोवा में। जवाहरलाल नेहरू कहाँ पर है, महाराष्ट्र में। जंजीरा बंदरगाह कहाँ पर है, तो जंजीरा बंदरगाह भी महाराष्ट्र में। उडुपी बंदरगाह कर्नाटक में, कोचीन बंदरगाह केरल में और न्यू मंगलूर बंदरगाह कर्नाटक आदि में है, ठीक है। याद करके इतने जरूर याद करके रखना और यहाँ से अक्सर आपसे प्रश्न पूछा ही पूछा जाता है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। कहा गया भारत के पूर्वी तट पर स्थित प्रमुख बंदरगाह, प्रमुख बंदरगाह में सबसे बड़ा विशाखापत्तनम जो आंध्र प्रदेश का है, कहाँ का है, आंध्र प्रदेश का है। हल्दिया आपके पश्चिम बंगाल का है, पारादीप आपके उड़ीसा का है, एन्नौर आपके तमिलनाडु का है और आपका न्यू तूतीकोरिन आपका तमिलनाडु का है। तो इतने आप याद कर लेंगे तो आपके एग्जाम के लिए एकदम जबरदस्त बेनिफिट देने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं, अब आता है आपका क्वेश्चन, कहा गया भारतवर्ष के पश्चिमी तटीय मैदान, पश्चिमी तटीय निम्नलिखित शहरों पर विचार कीजिए। मतलब ये कह रहा है पश्चिमी तटीय और उनको उत्तर से दक्षिण के क्रम में लगाना है। क्या करना है? उत्तर से दक्षिण के क्रम में लगा देना है। तो आप सभी लोगों को फटाफट एक एक मिनट का समय दिया जा रहा है और सभी लोग आप इसे लगाने का प्रयास करें। तो सबसे उत्तर में कौन सा होगा? तो आप कहेंगे जंजीरा होगा। सबसे दक्षिण में कौन सा होगा? और ये सारे के सारे कहाँ के हैं? तो आप जल्दी से बताएं। जंजीरा आपका मैंने बताया महाराष्ट्र का है, जंजीरा होगा। सिंधु दुर्ग, सिंधु दुर्ग कहाँ का होगा? तो ये भी महाराष्ट्र का है, सिंधु दुर्ग जिले में पाया जाता है सिंधु दुर्ग, तो महाराष्ट्र का है। फिर आपका एन्नौर, एन्नौर आएगा और फिर आपका नागरकोइल आएगा। तो क्या नंबर आएगा? एक दो एक एक चार एक चार दो तीन, एक चार दो तीन। डी उत्तर बिल्कुल सही उत्तर जाएगा। क्या जाएगा? तो आप कहेंगे डी उत्तर बिल्कुल सही जाएगा, ठीक है ना। एन्नौर आपका केरल में और नागर, नागरकोइल आपका तमिलनाडु के तमिलनाडु राज्य के कन्याकुमारी के क्षेत्र में आता है। अगला प्रश्न है, कहा गया आपको यत्र तत्र कुछ अनोखे डेनमार्क वासी मिल जाएं, परंतु उसका कारण यह है कि डेनमार्क की, की चौकी हुआ करती थी। यह अनूठा नगर, उसका दुर्ग और कहा गया सुंदर गिरजाघर, नया जेरूसलम, सूनी सड़कें और उजड़ तटाग्र सब मिलकर अद्भुत रत्न बन जाते हैं। तो किसकी बात हो रही है बता दो, ये तट किसकी बात हो रही है? कहा गया तमिलनाडु तट की, केरल के तट की, कर्नाटक के तट की या गोवा तट की? जल्दी से आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएं किसकी होगी। तो यहाँ पर जब आपका एक आ गया डेनमार्क वासियों और दूसरा आपका आया जेरूसलम ना जेरूसलम, और तीसरा आपका दुर्ग और सुंदर गिरजाघर, तो कहाँ बनाए जाएंगे? आपके तमिलनाडु में। कहाँ पर सबसे पहले जो भी आएगा तो यही तो आएगा ना, तमिलनाडु तट पर। आगे देखिएगा, कहा गया दिए हुए मानचित्र पर ध्यान दीजिएगा, ध्यान दो भाई, है ना, मानचित्र पर ध्यान दो। और कहा गया भारत के तटीय क्षेत्र पर के ये भाग घोषित करते हैं, क्या करते हैं? समुद्री प्रदू-, समुद्री तटीय प्रदूषण क्षेत्र, लवण गहनता, सम, आ, मान रेखा, सम्मान रेखा और वे क्षेत्र जिन तक प्रभुसत्ता का विस्तार है, अंतर्जलीय उच्चावच रेखा। जल्दी से बताएं क्या सही होगा, आप सभी लोग फटाफट बताएं क्या होगा। तो आपको ये क्या दर्शा रहा है? तो आप कहेंगे ये तो हमारे भारत की रेखा है और ये कैसी अंतर्जलीय उच्चावच रेखा को दर्शा रही है। क्या दर्शा रही है? आप सभी लोग फटाफट इसके आगे बढ़ते हैं और इसके आगे बढ़ने के क्रम पर आप देखेंगे कहा गया भारतवर्ष के निम्न शहरों पर विचार कीजिए तथा ये दिए गए कूट से ज्ञात करें कि पश्चिमी तट पर अवस्थित है। मतलब इस वाले तट पर कौन कौन अवस्थित है? जंजीरा महाराष्ट्र में तो जंजीरा तो है, ठीक है ना। कहा गया तूतीकोरिन तो ये तो तमिलनाडु में चला गया। उडुपी, ठीक है ना, उडुपी कहाँ का है? कहा गया ओरोविलो विले कहाँ का होगा? फटाफट बताएं। तो एक तो है, तो एक तो है, अब जल्दी से बताएं कौन सा नहीं होगा। अब आप सभी लोग जल्दी जल्दी, जंजीरा महाराष्ट्र का, उडुपी आपके कहाँ का है? कर्नाटक का है। तूतीकोरिन कहाँ का है? आप तमिलनाडु का। और आप कहेंगे आप तो उडुपी कहाँ है, का है? तो आप कहेंगे कर्नाटक का है। कहाँ का है? कर्नाटक का। तो ये और ये तो है, तो एक और दो तो सही है, ठीक है ना। लेकिन ये सब कहाँ के हैं? ये सब आपके तमिलनाडु के हैं, ठीक है ना। कहाँ के हैं? तो आप कहेंगे तमिलनाडु के हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर क्या ऑप्शन सही हुआ? तो आप कहेंगे एक ऑप्शन, ए ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो गया। आगे बढ़ते हैं, कहा गया अब इनको मिलान कीजिए, सागर पुलिन है ये और आपके राज्य हैं, जल्दी से मिलाएं, हमें तो यहाँ पर कुछ नहीं आ रहा है, अब आपको क्या आ रहा है आप फटाफट मिलान करके बताएं क्या सही होगा। तो कहा गया दीघा, दीघा कहाँ का होगा? जल्दी से बताएं दीघा कहाँ का होगा? तो दीघा आपके पश्चिम बंगाल का है। कहाँ का है? पश्चिम बंगाल का है। कहा गया गोपालपुर, गोपालपुर कहाँ का होगा? उड़ीसा का। कहा गया कलंग गुट, कलंग गुट कहाँ का होगा? गोवा का होगा। और कहा गया मरीन कहाँ पाए जाते हैं? आपके तमिलनाडु क्षेत्र पर पाए जाते हैं। तो कहाँ पर पाए जाते हैं? तमिलनाडु, आपके तमिलनाडु में मरीन क्षेत्र पाए जाते हैं या आपके पुलिन पाए जाते हैं। तो बी उत्तर बिल्कुल सही उत्तर है। आगे बढ़ते हैं, कहा गया तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश की तट का नाम है कोरोमंडल तट है। क्या नाम है? कोरोमंडल तट है, सही बात है, है ना। ये आपका क्या होगा? ये आपका देखो तमिलनाडु का क्षेत्र है और ये आपका आंध्र प्रदेश का क्षेत्र है। यहाँ के क्षेत्र को क्या कहेंगे? कोरोमंडल तट कहेंगे। क्या कहेंगे? कोरोमंडल तट कहते हैं, ठीक है। उत्तरी सरकार कहाँ का है? तो आप कहेंगे महानदी से लेकर कृष्णा नदी के तट को कहते हैं। कोंकण तट कहाँ है? तो महाराष्ट्र से गोवा के मध्य के बीच में। मालाबार तट कहाँ है? मंगलूर से लेकर कन्याकुमारी तक के क्षेत्र को कहते हैं। सभी मैंने आपको बता दिया। अब आगे आता है कि तमिलनाडु का समुद्री तट कहलाता है, तो क्या कहलाएगा? कोरोमंडल तट कहलाता है। ऐसे प्रश्नों के लिए बिल्कुल टाइम ना वेस्ट करें। आगे बढ़ते हैं, कहा गया भारत के निम्नलिखित तटों में से कौन कृष्णा डेल्टा एवं केप कमोरिन के मध्य स्थित है? अब देखो आपका कहा गया ये महानदी पर, तो महानदी क्षेत्र के अंतर्गत क्या आएगा? उत्कल सरकार, ठीक है, उत्कल मैदान, ठीक है, उत्कल मैदान। और महानदी से लेकर कृष्णा नदी के बीच में उत्तरी सरकार, और महान महानदी से कृष्णा, और कृष्णा नदी से लेकर के आप क्या कहेंगे कम आपके कहाँ तक कावेरी नदी के मध्य में क्या आता है? कोरोमंडल तट आता है। तो कृष्णा डेल्टा एवं केप कमोरिन, अब केप कमोरिन कहाँ है? यहाँ पर, तो क्या कहेंगे? कोरोमंडल तट कहेंगे। उत्तरी सरकार तो कृष्णा नदी, महानदी से लेकर कृष्णा नदी के बाद, और मालाबार तट तो आप कहेंगे मंगलूर से लेकर कन्याकुमारी। कोंकण मैंने बता दिया महाराष्ट्र से लेकर गोवा तक के क्षेत्र को याद करके रखो आप सभी लोग। लास्ट शायद दो तीन प्रश्न बचे हैं। कहा गया केप कमोरिन के नाम से भी जाना जाता है, तो किसे जाना जाता है? कन्याकुमारी को जाना जाता है। किसे जाना जाएगा? ऐसे प्रश्न कन्याकुमारी के लिए जाने जाते हैं, केप कमोरिन। आगा अगला प्रश्न कहा गया भारत के पश्चिमी तटीय मैदान के उत्तरी भाग को किस अन्य नाम से जाना जाता है? देखो कहा गया पश्चिमी पश्चिमी तटीय मैदान के उत्तरी भाग को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो कर्नाटक तट तो यहाँ पर है, मालाबार तट तो सबसे दक्षिण में, कोंकण तट यहाँ पर होगा, कहाँ पर होगा? कोंकण तट। और कोरोमंडल तट तो पूर्वी वाले भाग को कहा जाएगा। तो क्या सही हुआ? तो पश्चिमी भाग के, पश्चिमी तटीय मैदान के उत्तरी भाग को क्या कहेंगे? तो आप कहेंगे कोंकण तट कहेंगे। क्या कहेंगे? कोंकण तट कहने वाले हैं। तो ये थे आज के आपके प्रश्न और ये थी आज की आपकी क्लास जो तटों से संबंधित थी। किससे? तटों से संबंधित। इससे ज्यादा तट से संबंधित प्रश्न आपकी क्लास में नहीं आएंगे और नहीं आते हैं, ये आपसे दावा किया जाता है, अक्सर यहीं से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आप सभी लोग फटाफट इस क्लास को ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक शेयर करें और अपने सभी दोस्त मित्र तक ये जरूर बताएं कि यहाँ पर geography ही नहीं, लगभग लगभग आपके सारे प्रश्न बताए जाते हैं, है ना। सारे सब्जेक्ट से संबंधित जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो आपके जीएस बून के अंतर्गत दिए जाते हैं। किसके अंतर्गत? तो आप कहेंगे जीएस बून के अंतर्गत जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आते हैं वो जीएस बून में हम दे रहे हैं और वो भी फ्री दे रहे हैं, चाहे आप आर ओ आर ओ की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं। तो आज की क्लास को हम लोग यहीं तक रखते हैं और फिर मिलेंगे अगली क्लास में। तब तक आप सभी लोग अपना ध्यान रखिएगा, अपने साथ सभी अपनों का ध्यान रखिएगा। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।